क्या आपके भी एग्जाम्स आने वाले हैं? क्या आप भी इस चीज़ के लिए परेशान हैं कि किस तरह बड़े बड़े आंसर्स को याद किया जाए? या फिर जैसे ही आप पढ़ने बैठते हैं तो आपको नींद आ जाती है? या आप ये जानना चाहते हैं कि किस तरह मैं अपनी स्टडी मेमोरी को इम्प्रूव करूं? अगर आप बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करने के बाद भी अच्छी तरह सवाल को याद नहीं कर पाते और अगर याद हो भी जाए तो अगले ही लम्हे उसे भूल जाते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए ही है, जिसमें हम आपको कुछ ऐसे study tips and tricks बताएंगे कि जो साइंटिफिकली प्रूवन हैं। तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं उन study tips and tricks को। ये बात साइंटिफिकली प्रूवन है कि रात को देर तक जागते रहने या नींद की कमी की वजह से आपके अंदर बहुत सी बीमारियां या डेफिशिएंसीज पैदा हो जाती हैं, जैसा कि breakdown of logical thought process, आपका इम्यून सिस्टम ख़राब हो जाता है। रात को जागते रहने से आपके अंदर एंग्जाइटी एंड डिप्रेशन बढ़ जाता है, नेगेटिव थिंकिंग इंक्रीज हो जाती है और आप बहुत सी बीमारियों का शिकार भी हो सकते हैं, जैसा कि वज़न का बढ़ना, risk of heart attack, blood pressure, increased risk of diabetes, muscle growth slows down. So try to study during daytime as much as you can and sleep well at night. इसके क्या नुकसानात हैं और क्या फ़ायदे हैं, अब तक तो आप जान ही चुके होंगे। किस वक्त पढ़ना चाहिए ये तो हमें मालूम हो गया। अब बात करते हैं किस तरह पढ़ना चाहिए। आपको ये जानकर बहुत हैरत होगी कि एक स्टडी के मुताबिक average attention span of human being is only 8 second and average concentration span of human being is 1 to 2 hour. Pomodoro technique के मुताबिक आप 25 से 30 मिनट के दौरान पढ़ाई करें और 5 मिनट की ब्रेक लें। इस तरह सबक भी याद हो जाएगा और वो भूलेगा भी नहीं। अब ये टेक्निक काम कैसे करती है, जरा ये देख लेते हैं। जब भी हम किसी चीज़ को इंटरवल के साथ सीखते हैं तो दिमाग इंफॉर्मेशन को अच्छी तरह सिनेप्स में ट्रांसलेट कर लेता है। अगर आपने कोई ख़ास टॉपिक जिसे 30 मिनट में ख़त्म नहीं किया तो आप 5 मिनट की ब्रेक लेकर अपने माइंड को रिफ्रेश करें और दोबारा से उस टॉपिक पे काम करें। You will definitely feel the difference.
जब भी आप पढ़ने बैठें तो आज क्या-क्या पढ़ना है उसका एक प्लान बना लें। उसके बाद एक वक्त में किसी एक ही सब्जेक्ट के एक ही टॉपिक को डिटेल से पढ़ें। पोमोडोरो टेक्निक इस्तेमाल करते हुए उस टॉपिक को अच्छी तरह से जहन नशीन करें और याद कर लें। उसके बाद पाँच मिनट की ब्रेक लेने के बाद नेक्स्ट टॉपिक पर आएं। This point which I am going to tell you now is very important, तो प्लीज़ कंसंट्रेशन के साथ सुनें और इस पर अमल भी करें। एक स्टडी के मुताबिक स्टूडेंट्स के दो ग्रुप चूज किए गए। ग्रुप ए को एक टॉपिक दिया गया और कहा गया कि आपका क्विज होगा, यानी आपको इस टॉपिक से टेस्ट लिया जाएगा। ग्रुप बी को भी वही टॉपिक दिया गया, लेकिन उन्हें कहा गया कि आपको ये टॉपिक दूसरे स्टूडेंट्स को सिखाना होगा। जब दोनों ग्रुप्स ने स्टडी कर लिया उस टॉपिक को, तो ग्रुप ए की निस्बत ग्रुप बी की कारकर्दगी ज़्यादा अच्छी रही। इसका मतलब ये है कि जब हम किसी टॉपिक को किसी दूसरे को सिखाते हैं तो दिमाग उसे कोहेरेंट मैनर में ट्रेन करता है। So try to study in group और टीच योर फ्रेंड्स। इस तरह वो टॉपिक आपके जहन में हमेशा के लिए महफूज हो जाएगा। और अगर आप इस टॉपिक को याद कर रहे हैं और आपके पास कोई पढ़ाने वाला भी नहीं है, तो फिर इस तरह से याद कीजिए कि जैसे आप किसी को पढ़ा रहे हों। दोस्तों, अक्सर हम पढ़ने बैठते हैं तो हमें नींद आ जाती है और सारी पढ़ाई धरी की धरी रह जाती है। So how to avoid sleep during study, इसके लिए आप कोशिश करें कि कभी भी बेड पर बैठकर मत पढ़ें। अपने लिए एक स्टडी टेबल सेट करें और जहां आपकी ज़रूरत की तमाम चीज़ें पहले से ही अच्छी तरह अरेंज की गई हों। इसके अलावा आपका कमरा रोशन हो, हवादार हो और वहाँ बाहर का शोर ना आता हो। हम में से बहुत से लोग पढ़ाई करते वक्त इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को हाईलाइट करते हैं ताकि इसको रिवाइज करना आसान हो जाए, लेकिन साइंटिफिकली रिवीजन करने के लिए इससे बेहतर ऑप्शन मौजूद है, जो कि है फ्लैश कार्ड्स बनाना। क्योंकि जब हम रीडिंग कर रहे होते हैं तो हम रैंडमली इम्पोर्टेंट के साथ साथ अनइम्पॉर्टेंट चीज़ों को भी हाईलाइट करते जाते हैं, जिन्हें रिवीजन के वक्त हमारा ब्रेन आपस में कनेक्ट नहीं कर पाता।
लेकिन जब आप अपने बनाए गए फ्लैश कार्ड्स को देखते हैं और उसके जवाब को सोचते हैं तो आप अपने दिमाग का इम्तहान ले रहे होते हैं। इसे एक्टिव रिकॉल भी कहते हैं। अगर वो फ्लैश कार्ड देखने से आपके जहन में उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन आ जाती है तो इस तरह एक मजबूत न्यूरल कनेक्शन डेवलप होता है। फ्लैश कार्ड्स आपको जल्दी प्रैक्टिस करने में मदद देते हैं और वो टू द पॉइंट भी होते हैं, इसलिए आपका वक्त ज़ाया नहीं होता। Practice as much as you can, यानी जितनी भी हो सके आप प्रैक्टिस कीजिए, अपने टॉपिक को याद कीजिए और उसको बार बार पढ़िए। याद करने के बाद उसे लिख कर देखिए कि आपको उसमें से कितना हिस्सा याद हुआ है और कितना नहीं। प्रैक्टिस करते जाइए, because practice makes man perfect. Most important point, keep your phone away while studying. अपना मोबाइल पढ़ते वक्त अपने पास मत रखिए और अगर आप पास रख रहे हैं तो या तो उसे ऑफ कर दीजिए या उसके तमाम के तमाम नोटिफिकेशन को बंद कर दीजिए। जितनी ज़्यादा डिस्ट्रैक्शंस कम होंगी उतनी ही ज़्यादा कंसंट्रेशन इंक्रीज़ होगी। तो बेहतर यही है कि या तो मोबाइल पढ़ते वक्त अपने पास ना रखें और अगर रख रहे हैं तो उसमें से फ़जूल ऐप्स जो आपको लगता है कि आपके इम्तिहान के दिनों में कीमती वक्त को ज़ाया कर सकती हैं, उन्हें अनइंस्टॉल कर दीजिए और कई ऐसी ऐप्स जो पढ़ाई में मदद देती हैं उन्हें इंस्टॉल कर लीजिए, ताकि अगर आप फ़ोन पास रखना भी चाहते हैं तो वो आपका एक हेल्पर बन सके। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये टिप्स और ट्रिक्स बहुत पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए हैं तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। शुक्रिया।